नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Puru Dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सर्दी के मौसम में जो एक लकवे के मरीज़ को, Paralysis के पेशेंट को मसल्स में, हाथ में, पैर में दर्द बढ़ जाता है, उसका क्या समाधान है। जब किसी को लकवा होता है तो लकवे का जो मेन कारण होता है वो होता है हमारा ब्रेन, कि ब्रेन के अंदर किसी टाइप का क्लॉट आया या फिर नस फटी और ब्रेन के हिस्से ने काम करना बंद कर दिया। अब ब्रेन जिस हिस्से से काम लेता था, जिसको चलाता था, यानी आपके हाथ और पैर को, वो काम करना बंद कर देता है क्योंकि ब्रेन से कमांड नहीं आ पा रही होती और हमारी मांसपेशियां जो होती हैं वो टाइट होनी शुरू हो जाती हैं। और जैसे जैसे मौसम ठंडा होना शुरू होता है तो ठंड की वजह से हमारी मांसपेशियों में अकड़न आनी शुरू हो जाती है और इसी अकड़न की वजह से पेशेंट को कभी-कभार दर्द महसूस होना शुरू होता है, ऐंठन महसूस होनी शुरू होती है, अकड़ना शुरू ना होना शुरू हो जाता है। तो हमें क्या करना है, हमने अपनी मांसपेशियों का सही से ध्यान रखना होता है, क्योंकि अगर अपनी मांसपेशियों का हम ध्यान नहीं रखते और हमारा ब्रेन दोबारा से काम करना शुरू करता है तो नीचे मांसपेशियां ख़राब हो चुकी हैं और वो काम नहीं कर पाएंगी। तो इस अकड़न को, इस ऐंठन को, इस दर्द को ख़त्म करने के लिए हमें बहुत सिंपल सी चीज़ करनी होती है। दर्द आपको तब हुआ था जब मौसम ठंडा हुआ था, दर्द तब जाएगा जब हमें गर्माहट मिलेगी। तो आपने क्या करना है, मोटे से मोटे कपड़े पहनिए जिसमें आपको ठंड बिल्कुल भी ना लगे। जो पैडेड जैकेट्स होती हैं मैं प्रेफर करता हूँ क्योंकि वो काफ़ी गर्म होती हैं और उनके अंदर आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको फिर भी ठंड लग रही है तो जेल पैड्स जो आते हैं मार्केट में अवेलेबल होते हैं सौ दो सौ रुपये के, उन्हें गर्म करके अपनी जैकेट के अंदर डाल लीजिए। उससे क्या होगा कि आपकी जैकेट अंदर से बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगी। और जब हम ऐसा करते हैं तो गर्माहट की वजह से जो मांसपेशियां होती हैं वो ढीली होनी शुरू हो जाती है, यानी जो अकड़न आ रही थी, जो दर्द आ रहा था, वो जाना शुरू कर देता है। और जो हम कहते हैं कि जो मालिश है, तो अगर कोई पेशेंट Paralysis का मालिश करता है तो वो भी उसमें आराम देता है, क्योंकि मालिश करते समय जब हम अपने हाथ को रगड़ते हैं स्किन के साथ तो वहाँ पर गर्माहट पैदा होना शुरू होती है और यही गर्माहट जब मांसपेशियों तक पहुँचती है तो मांसपेशी ढीली होनी शुरू हो जाती है, दर्द में आराम आना शुरू हो जाता है, अकड़ में आराम आना शुरू हो जाता है। और Paralysis पेशेंट को ध्यान रखना चाहिए कि ठंड के मौसम में खाने में बदलाव करना चाहिए, खाना जितना हो सके उतना गर्म खाना चाहिए, चाहे खाने में ड्राई फ्रूट ऐड करें, चाहे खाने के अंदर फ़िश और चिकन ऐड करें, क्योंकि बॉडी को हीट की ज़रूरत है। तो हम हीट बाहर से भी ले सकते हैं और हीट को हम बॉडी के अंदर भी जनरेट कर सकते हैं। इससे मांसपेशियों को ठीक रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप समझ गए कि ठंड के मौसम में अगर अकड़न है, दर्द है, तो किस तरह से आपने उसका निवारण करना है। फिर भी कोई डाउट है, कुछ भी पूछना चाहते हो, डॉक्टर्स अवेलेबल है, उनसे बात करो, उनसे पूछो कि किस तरह से मैं इस दिक्कत से बाहर निकल सकता हूँ। और इसी के साथ मुझे चलने की आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।